विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Yoga Education India में। विद्यार्थियों, आज इस वीडियो के माध्यम से आप क्रमशः योग दर्शन जो समझ रहे हैं समाधिपाद में से 43, 44, 45, 46 नंबर के सूत्रों को समझेंगे, तो ध्यान से समझना। चलिए समझते हैं। स्मृति परिशुद्धो स्वरूप शून्य एवं अर्थमात्र निर्भाषा निर्वितर्का 43 नंबर का सूत्र है। इसको भी ध्यान रखना किस नंबर का सूत्र, क्योंकि नंबर वाइज भी पूछा जा सकता है। यानी स्मृति परिशुद्धो स्वरूप शून्य एवं अर्थमात्र निर्भाषा निर्वितर्का और सवितर्का पिछले वीडियो में समझा था। अब इनका अर्थ समझें। सबसे पहले इन शब्दों का अर्थ। स्मृति यानी स्मरण, परिशुद्धो पूरी तरह से शुद्ध किया गया, शुद्ध किया गया, स्वरूप शून्यम अपनी प्रकृति से पूरी तरह विरक्त, अपनी प्रकृति जो उसकी प्रकृति होती है से पूरी तरह विरक्त, ठीक। एवं जैसा कि अर्थमात्र निर्भरा यानी अपने शुद्धतम रूप में चमकना, अपने शुद्धतम रूप में चमकना। और निर्वितर्का जैसा कि अभी आप सभी समझेंगे, झलक न दिखना, दिखना बिना विश्लेषण या तर्क के, विश्लेषण या तर्क के, ठीक। अब इसका अर्थ समझिए, ध्यान रखना, इन शब्दों का अर्थ भी ध्यान रखना। अब इसको एक लाइन में समझिए पहले। स्मृति के भली भांति निवृत्त यानी शुद्ध हो जाने पर कौन, स्वरूप शून्य यानी अपने रूप से शून्य हुई की तरह केवल अर्थ मार, केवल अर्थ का भान कराने वाली, किसकी स्थित? चित्त की स्थित निर्वितर्क समाधि है। देखो और थोड़ा समझ लो। स्मृति जब विशुद्ध हो जाती है तब मन की कोई पहचान नहीं रहती। दूसरे शब्दों में कहें तो जब कुछ स्मरण नहीं रह जाता तब मन की पहचान भी समाप्त हो जाती है। इस प्रकार बाहरी स्रोतों का हस्तक्षेप न होने से केवल बुद्धि ही आलोकित रह जाती है। फिर इसे ही निर्वितर्का समाधि या समापत्ति कहते हैं। तो ये आपने समझ लिया। अब अगले सूत्र को समझते हैं जो कि 44 नंबर का है। अतएव सविचारा निर्विचारा च सूक्ष्म विषया व्याख्याता। अतएव सविचारा निर्विचारा च सूक्ष्म विषया व्याख्याता। 44 नंबर का सूत्र है। अब चलिए इसका अर्थ समझें। अतएव इससे और एव भी, ठीक, सविचारा चिंतन मनन, जिसे विचार करते नहीं हैं, निर्विचारा बिना सोच विचार, विचार बिना सोच विचार के, च और सूक्ष्म विषय सूक्ष्म वस्तु या विषय, व्याख्याता यानी संबंधित बताई गई, संबंधित या बताई गई, ठीक, या प्रतिपादित की गई, प्रतिपादित, ठीक। इसका अर्थ आपने समझ लिया। अब चलिए एक लाइन में समझें। इसी से ही जो सवितर्क और निर्वितर्क समाधि है, इसी इस सूत्र में क्या बताया गया है, इसी से ही जो पूर्व में यानी सवितर्क और निर्वितर्क समाधि के वर्णन से ही सूक्ष्म पदार्थों में की जाने वाली, किसमें, सूक्ष्म पदार्थों में की जाने वाली सविचार समाधि, निर्विचार समाधि और वर्णित की गई है। इसको और सरल भाषा में समझ लें। देखो, चेतना के गूढ़ पहलुओं अर्थात बुद्धि, मैं रूप या मैं हूँ, मैं रूप या मैं हूँ की अनुभूति पर प्रयास के साथ चिंतन करने को सविचार समापत्ति कहते हैं। ठीक, इतना समझ में आया? देखो, चेतना के गूढ़ पहलुओं अर्थात बुद्धि में जो बुद्धि है, जो मैं रूप या मैं हूँ की अनुभूति पर प्रयास के साथ चिंतन करने को सविचार समापत्ति कहते हैं। ठीक, यदि ध्यान से समझना, यदि स्वतः रूप से चिंतन की चेतना जागृत हो जाती है, किस प्रकार से? स्वतः रूप से जागृत हो जाती है, जिसमें इच्छा या प्रयास नहीं होता, तो उसे निर्विचार समापत्ति कहते हैं। ठीक, जैसे थोड़ा एग्जाम्पल से समझ लें, जैसे यह आसनों की सिद्धि प्रस्तुत के समान होती है। कैसे? आसनों की सिद्धि प्रस्तुत के समान होती है, जिसमें किसी प्रकार की इच्छा और प्रयास की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जैसे आसन करना सीखेंगे आप, पहले स्टार्ट करेंगे तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन उसके बाद आप उसमें निपुण हो जाएंगे तो आपको प्रयास नहीं करना पड़ता है। यह समझाने के लिए मैं बता रही हूँ। और बिना प्रयास और इच्छा वाले इस चिंतन को निर्विचार समापत्ति या सहज ज्ञान, इसको आप सहज ज्ञान से भी रिलेट कर सकते हैं। यही निर्विचार समापत्ति है। ठीक, अब चलिए अगले सूत्र की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपको क्या समझना, यानी प्रकृति की गोद में स्थित है, ध्यान से समझना। यह 45 नंबर का सूत्र है। सूक्ष्म विषयत्वं चा आलिंग पर्यवसानम, 45 नंबर का। अब इसका अर्थ पहले समझें। सूक्ष्म विषयत्वम, इसका अर्थ सबसे पहले गूढ़ विचार, गूढ़ विचार या तत्व, ठीक, च और आलिंग बिना किसी विशेष, किसी विशेष पहचान के, यानी किसी का सहारा नहीं लेना है, पहचान के। पर्यवसानम यानी अंत, यानी पर्यवसानम का एक अर्थ प्रकृति, प्रकृति से रिलेट है ना, प्रकृति पर्यंत। ठीक, अब इसको एक लाइन में पहले समझ लें। सूक्ष्म विषयत्व और बिना किसी विशेष पहचान के इसका अंत, क्योंकि सूक्ष्म विषयत्व है ना, चाहे अलिंग पर्यवसानम 45 नंबर के सूत्र में, यानी प्रकृति की गोद में, में स्थित चेतना जो होती है। इसको थोड़ा और सरल लैंग्वेज में आप समझ लें। देखो, चेतना प्रकृति का सबसे सूक्ष्मतम कण है। चेतना प्रकृति का सबसे सूक्ष्मतम कण है। जिस क्षण यह प्रकृति के मूल में लौट जाती, किसमें? प्रकृति के मूल में लौट जाती है, उसी क्षण सारे भेद समाप्त हो जाते हैं। जैसे ही चेतना भेदों से मुक्त होती है, विचारक कौन? विचारक या विचार की क्रिया और विचार का भी अलग अलग अस्तित्व नहीं रह जाता है। इस प्रकार चेतना की अनिश्चितताओं का भी अंत हो जाता है। तो इसको आपने अच्छे से समझ लिया होगा। अब चलिए अगले सूत्र की तरफ बढ़ते हैं, जो कि 46 नंबर का सूत्र है। ये ये ध्यान देना, इसमें यह बताया गया है इस सूत्र में कि ये सभी ध्यान के बीज हैं। सूत्र सबसे पहले ता एव सबीजः समाधि, यह 46 नंबर का सूत्र है। तो ता यानी वे जो अभी बताया जा रहा है, जो संप्रज्ञात समाधि के भेद, चार भेद बताए गए हैं ना, वही जो आगे मैं समझाती हुई चली आ रही हूँ। एव केवल सबीजः बीज सहित समाधि गहन ध्यान या समाधि। ठीक, और एक लाइन में वे सभी समी सबीज समाधि हैं, यानी देखो सभी प्रकार के इन समापनों यानी समापति ही को बीज सहित या आलंबन के साथ की समाधियों में मिला दिया जाता है।
थोड़ा और समझ लें। देखो, ये सभी प्रकार की समाधियाँ सबीज हैं। कौन कौन जो आप समझते हुए आ रहे हैं, निवितर्क, सावितर्क, निर्विचार, साविचार, ठीक है। और और इसमें यह बताया गया कि मतलब निर्बीज नहीं है, क्योंकि इनमें सभी वृत्तियां पूर्णतः निरुद्ध नहीं हो सकती हैं, अतः इनमें कैवल्य स्थिति तक पहुंच सकना संभव नहीं होता है। तो भी इनके अभ्यास से साधक बहुत उच्च स्थिति में पहुंच सकता है। ठीक, तो आशा करते हैं आपने बहुत अच्छे से समझ लिया होगा। आ, और अगले वीडियो में इससे आगे वाले सूत्र को समझाऊंगी। इसमें आपने समझा ता एव सबीजः समाधि सूक्ष्म विषयत्वं च आलिंग पर्यवसानम अतएव सविचारा निर्विचारा च सूक्ष्म विषया व्याख्याता और स्मृति परिशुद्धो स्वरूप शून्यमार्थमात्र निर्भाषा निर्वितर्का। तो आशा करते हैं आपने बहुत अच्छे समझ लिया हो। जहाँ कहीं ना समझ में आया कमेंट बॉक्स में शेयर करना, मैं आपको दोबारा समझा दूंगी। और स्वयं देखना, दूसरों को जरूर शेयर करना। नए चैनल पर तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद विद्यार्थियों।